Top ten useful website. जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक computer Operator है या computer students है या computer teacher है, आप जो कोई भी हो, आपको कभी ना कभी इन website पे काम ज़रूर करना पड़ सकता है या इन website की ज़रूरत आपको ज़रूर पड़ सकती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊँ कि आपको एक पीडीएफ एडिट करना है, उस पीडीएफ में जो एग्जिस्टिंग टेक्स्ट है उसको हटा के नया टेक्स्ट ऐड करना है, या उस पीडीएफ में आपको इमेज ऐड करना है, उस पीडीएफ में आपको अपनी सिग्नेचर ऐड करनी है, ऐसे ढेर सारी चीज़ें पीडीएफ के साथ आपको करनी है तो आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं एक website की मदद से, और वो मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। साथ ही में मैं आपको बताऊँ कि अगर आपको कोई बैकग्राउंड रिमूव करना है इमेज का, जैसे यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है मैंने मेरे इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर दिया, तो आप कुछ इस तरह का करना चाहते हो तो ये भी आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं फ्री website की मदद से। तो ऐसी दस website मैं आपके साथ आज के वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक जरूर देखिए। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. तो दोस्तों top 10 website में सबसे पहली website मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ रेटा टाइप डॉट कॉम। ये बहुत ही यूजफुल website रहेगी आपके लिए। अगर आपका टाइपिंग स्पीड बिल्कुल नहीं और आप सोच रहे हो कि टाइपिंग स्पीड इंप्रूव करना, तो ये website पे आपको मिलता है टाइपिंग ट्यूटर, टाइपिंग टेस्ट और लर्न सेक्शन में मिल रहा है, जहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो लर्न सेक्शन में आपको ये बताएगा कि भाई कीबोर्ड के ऊपर आपकी फिंगर्स कैसे रहनी चाहिए। मैं computer कीबोर्ड की टाइपिंग की बात कर रहा हूँ, मोबाइल पर तो वैसे चार्ट करके आपका टाइपिंग स्पीड ऑलरेडी बड़ा होगा, <laughs> राइट दोस्तों। तो फिलहाल मैं आपको बताऊँ कि कीबोर्ड के ऊपर फिंगर्स कैसे रखनी है, सारी जानकारी यहाँ पे इस लेसन में मिल जाती है। And it's time to get some practice पे क्लिक करके आप यहाँ पे प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट अटेंड करके सर्टिफिकेट भी पा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक अ टाइपिंग टेस्ट और फ्री में आपको सर्टिफिकेट भी देते हैं। तो इस website को जरूर चेक कीजिएगा। अब बढ़ते हैं website नंबर टू की तरफ। दोस्तों बहुत सारे लोग ग्राफिक लवर रहते हैं, उनके लिए एक खास website है जिसका नाम है vector dot com, vector V E C T R dot com. इस website में आप फ्री में ग्राफिक्स क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोरल ड्रॉ सॉफ्टवेयर नहीं है तो डोंट वरी, ये सॉफ्टवेयर आपको बहुत अच्छे अच्छे ग्राफिक क्रिएट करके देता है। यहाँ पे मैं न्यू फाइल पे बटन पे क्लिक करूंगा, website विजिट करते ही मैं आपको दिखाता हूँ और किस तरह से आप यहाँ पे ग्राफिक क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे ही न्यू फाइल पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं टूल्स आपको मिल रहा है, जो कि यहाँ पे कुछ बेसिक टूल्स मिलते हैं, जैसे रेक्टेंगल वगैरह ड्रॉ करना या पेन टूल मिलता है जो कि कोरल ड्रॉ में वगैरह होता है। और यहाँ पे आपको पेजेस सेक्शन भी मिलता है, आप ढेर सारे पेजेस भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। पेजेस की साइज भी यहाँ पे नीचे बॉटम में डिसाइड कर सकते हैं। तो आपको लोगो बनाना या कुछ और चीज़ें बनानी है तो फ्री में ग्राफिक्स यहाँ से आप बना सकते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे एक एलिप्स आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। मैं एलिप्स से क्लिक कर रहा और क्लिक एंड ड्रैग कर रहा हूँ, तो ये एलिप्स यहाँ पे ड्रॉ हो रहा है, अंडा ड्रॉ हो रहा है बेसिकली। तो इस अंडे को मुझे सर्कल में कन्वर्ट करना है, आई मीन टू से एलिप्स को मुझे सर्कल में कन्वर्ट करना है तो मैं कर सकता हूँ। उसका कलर चेंज करना है तो मैं कर सकता हूँ, उसका बॉर्डर कलर चेंज कर सकता हूँ। वो सारी प्रॉपर्टीज आपको राइट साइड में यहाँ पे मिल जाती है। आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं राइट साइड में आपको कलर मिल रहा है, बैकग्राउंड कलर मिल रहा है, बॉर्डर मिल रहा है और बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं। यहाँ पे नीचे आपको डायमेंशंस भी मिल रहा है। मैं आपको इसकी साइज चेंज करके दिखाता हूँ। मैं इसे सर्कल में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आपको नीचे डायमेंशंस ऑप्शंस में आना है और यहाँ पे जो लिंक ऑप्शन दिया है ये लिंक ऑप्शन को अनचेक कर देना है। ये लिंक ऑप्शन को पहले अनचेक करना है। ध्यान से देखिए मैं कौन से ऑप्शन को अनचेक कर रहा हूँ।
यहाँ पे आप देखोगे ये लिंक ऑप्शन आ रहा है, ये देखिए अनलिंक, अनलिंक कर दिया क्योंकि विड्थ और हाइट मैं सेम रखना चाहता हूँ। अगर वो यहाँ पे लिंक है तो अगर मैं विड्थ में चेंज करूंगा, सपोज विड्थ में देखिए 372 और हाइट में कितना है 232, तो अगर मैं विड्थ में 400 करूंगा तो उसके रिस्पेक्ट में हाइट भी बढ़ेगी। तो ये अनलिंक में कर देता हूँ, ये 400 में रखना चाहता हूँ और ये भी 400 में रखना चाहता हूँ। तो ये देखिए अनलिंक होने के बाद ये दोनों भी साइज आप कस्टमाइज कर सकते हैं ये लिंक हटाने के बाद। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्कल यहाँ पे ड्रॉ हो चुका है, एलिप्स टू सर्कल हमने इसे ड्रॉ कर लिया। अब इसे मैं सेंटर में रखना चाहता हूँ, इसको ओपेसिटी कम ज़्यादा करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। इसे एक बार ज़रा चेक करके देखिए, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है जो कि आपको बहुत सारे ऑप्शन देता है। हाँ, कोरल ड्रॉ जैसे सारे ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलेंगे, लेकिन कुछ ऑप्शंस मिलेंगे जो कि आपको अगर ग्राफिक्स में इंटरेस्ट है तो यहाँ से आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन हैं, इनमें ट्राई करके एक बार प्रैक्टिस करके देखिए। Vector dot com graphics create कीजिए। अब बढ़ते हैं तीसरी website की तरफ। अब जो लोग ग्राफिक लवर होते हैं यानी ग्राफिक में काम करना पसंद करते हैं उनके लिए तो website बताई, लेकिन जो लोग फोटोशॉप में काम करना चाहते हैं उनके पास फोटोशॉप नहीं है तो ऑनलाइन फोटोशॉप का एक website मिल रहा है जिसका नाम है फोटोपी, फोटोपी डॉट कॉम। दिखाई दे रहा है आपको फोटोपी डॉट कॉम। इस website का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें क्या है आपको मैं आपको बताऊं कि इसमें फोटोशॉप का एक क्लोन वर्जन आ रहा है। फोटोशॉप के लगभग बहुत सारे टूल्स यहाँ पे मिलते हैं और यहाँ पे आप वैसे इमेज एडिट कर सकते हैं, लगभग वैसे इमेज एडिट कर सकते हैं जैसे आप फोटोशॉप में करते हैं। जैसे आप यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट में क्लिक करोगे तो यहाँ पे ढेर सारे आपको रेडीमेड टेम्पलेट भी वो अवेलेबल करके देता है कि आपको कुछ डिज़ाइन करना है तो आप उसे रेडीमेड टेम्पलेट वाला लेके यहाँ पे आप खुद का इमेजेस वगैरह डाल के एडिट भी कर सकते हैं। ऐसे ढेर सारे ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं। राइट साइड में आपको लेयर पैनल भी मिलता है फोटोशॉप की तरह। तो ये एक ऑनलाइन फोटोशॉप ही है दोस्तों, फोटोपी डॉट कॉम। और इस website की खासियत एक और है कि इसका जो फोटोपी एप्लीकेशन है वो आपको मोर में जाकर इंस्टॉल फोटोपी करके एक ऑप्शन मिल जाता है, जहां से आप इसको इंस्टॉल भी कर सकते हैं आपके डेस्कटॉप के ऊपर। ये देखिए इंस्टॉल का टैब आ रहा है, मैं इसे इंस्टॉल करता हूँ और जैसे मैं इसे इंस्टॉल करूंगा ये तुरंत एक अलग सा वेब ब्राउजर में नहीं, अलग सा ओपन होगा। इसके लिए आपको वेब ब्राउजर की जरूरत नहीं, लेकिन internet की जरूरत है। बिना internet का ये फोटोपी एप्लीकेशन चलेगा नहीं। सारे ऑप्शन internet से यहाँ पे लोडेड होते हैं, क्योंकि अभी दिखाई दे रहा है ना आपको इंस्टॉल होने के लिए बस सिंगल क्लिक से इंस्टॉल हो गया, इतना टाइम इसने लिया नहीं है, राइट। तो ये जो एप्लीकेशन है आप इसे यूज कर सकते हैं बिना ब्राउजर का भी। और ये इंस्टॉल हो चुका है तो आपके डेस्कटॉप पे भी यहाँ पे आपको दिखाई देगा, दिखाई दे रहा है डेस्कटॉप पे एक शॉर्टकट इसका तैयार होगा फोटोपी, और इसे आप डायरेक्टली रन कर सकते हैं डेस्कटॉप से, बिना ब्राउजर का ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ऑनलाइन फोटोशॉप का ये टूल बहुत ही यूजफुल रहेगा आपके लिए, लेकिन internet रहना चाहिए इस एप्लीकेशन के लिए भी, याद रखिएगा दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। अब इस website में मैं आपको बताऊं कि अगर आपको पीडीएफ एडिट करना है तो आपको विजिट करना है सेजदा डॉट कॉम। जैसे कि इंट्रो पार्ट में मैंने आपको बताया था कि एग्जिस्टिंग कंटेंट को आप एडिट कर सकते हैं इस website की मदद से, और ये बिल्कुल फ्री है, सेजदा डॉट कॉम दिखाई दे रहा है। Edit PDF document it's free, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सिंपल स्टेप्स है, यहाँ पे क्लिक करो, अपलोड पीडीएफ, यहाँ पे आपको ऑप्शन आ रहा है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और मैं एक पीडीएफ सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे दिखाई दे रहा है मेरे डेस्कटॉप के ऊपर एक पीडीएफ अवेलेबल है।
डेली यूज कीबोर्ड शॉर्टकट्स, तो मैं इसे ओपन करता हूँ। यहाँ पे ये ओपन हो रहा है, क्या बात है। 50 daily use keyboard shortcuts of computer. और ये पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो मेरे ऐप में और बुक सेक्शन में ये फ्री में डाउनलोड के लिए मैंने रखा है। और इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे वीडियो बनाया है, जो कि आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगी कि computer में अगर आपको सुपरफास्ट बनना है तो ये वीडियो जरूर देखो। 5 लाख लोगों ने देखा है एक महीने में, ये काफ़ी हिट वीडियो गया है दोस्तों। तो इन शॉर्टकट कीज को ज़रूर आप देख लो, इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर लो हमारे ऐप से। वीडियो ऊपर आई बटन पे या डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, चेक कर लेना। फिलहाल मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे मुझे क्या करना है, 50 की जगह 15 करना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और 50 की जगह 15 लिख दूंगा। क्या बात है, पीडीएफ को डायरेक्टली आसानी से एडिट कर पा रहा है। और मैं इसमें इमेज ऐड करना चाहता हूँ तो मैं इमेजेस में जाऊँगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है रेडीमेड एक इमेज दिया है उसने, या आप कुछ अपना खुद का इमेज ऐड करना चाहते हो तो न्यू इमेज में जाइए। आपके पास कोई डेस्कटॉप पर या कहीं पर भी एक इमेज पड़ी है वो आप इसे सिलेक्ट कर लीजिए और ओपन कीजिए। मैं एग्जाम्पल के लिए इमेज दे रहा हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज यहाँ पर ऐड हो चुकी है, राइट। इसकी साइज़ आप चाहिए तो यहाँ से ऐसा कम करके रख सकते हैं, तो इमेज भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे यहाँ से डिलीट कर दूंगा, या ऐड किया तो यहाँ पे आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं, राइट। सो इमेजेस भी ऐड की जा सकती है। सिग्नेचर अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और अपना खुद का सिग्नेचर भी बनाना है, जैसे मैंने खुद का बनाया है। आप न्यू सिग्नेचर पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिए, जैसे मैंने नाम लिख दिया, दोबारा टाइप कर रहा हूँ। और आपको कलर जो चाहिए सिग्नेचर के लिए आप ले सकते हैं, और जो डिज़ाइन चाहिए वो लेके यहाँ पे आप ले सकते हैं, या फिर आप ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर आप अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप कैमरा यूज़ करके यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए आपके पास, तो आप कोई भी एक सिग्नेचर लेके यहाँ पे उसे रख सकते हैं। पीडीएफ के बॉटम में रखना है, कहीं पे रखना है, वो आपके ऊपर है। नहीं चाहिए तो यहाँ पे इसे डिलीट बटन भी आ रहा है। तो ऐसी ढेर सारी चीज़ें हैं, एक बार इसे ज़रूर चेक कीजिए। जैसे अनोट में जाकर हाईलाइट करना है कोई पॉइंट को तो आप इसे हाईलाइट भी कर सकते हैं। और सब कुछ होने के बाद इस पीडीएफ को आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, यानी सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको नीचे अप्लाई चेंजेस करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है, राइट। आपको अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करना होगा। सबसे पहले your task is in processing, तो प्रोसेस हो जाएगा और डाउनलोड बटन पे आप फिर से क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ आपका यहाँ पे डाउनलोड होगा। आप देख पाएंगे कि ये 50 की जगह 15 हो गया है, यहाँ पे ये हाईलाइट हो गया और इमेज तो वो सिग्नेचर मैंने डिलीट कर लिया, वो मुझे नहीं चाहिए था, बट मैंने एग्जांपल के लिए आपको बताया। तो ये काफ़ी useful website है, कैसे काम करना है मैंने आपको बताया, सेजदा डॉट कॉम। ज़रूर आप इसे चेक कीजिए कि भाई आप पीडीएफ के साथ क्या क्या कर सकते हैं इस website की मदद से, और वो भी बिल्कुल फ्री में। फ्री है भाई, फ्री फ्री की चीज़ें छोड़नी नहीं चाहिए। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए। और साथ ही में अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले और आप computer में स्मार्ट बने। और computer में स्मार्ट बनने के लिए एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगा, वो ये है कि अगर आपको मेरा टीचिंग स्टाइल पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आता है, तो एक बार आपको मेरा ऐप ज़रूर चेक करना चाहिए, लर्न मोर ऐप। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, learn more pro dot com website भी आप विजिट कर सकते हैं। दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है। आप ऐप पे अकाउंट बनाओ, website पे अकाउंट बनाओ, दोनों पे भी आप लॉगिन करके कोर्सेज सीख सकते हैं। पावर पॉइंट और पब्लिशर कोर्स फ्री में है आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ। पीडीएफ फाइल्स, पीडीएफ बुक्स वहाँ पे आपको डाउनलोड के लिए फ्री में रखे गए हैं। डेली computer नॉलेज चेक करने के लिए आपको एक टेस्ट वहाँ पे आती रहती है, आप मॉक टेस्ट अटेंड कर सकते हैं।
और साथ ही में कुछ प्रीमियम कोर्सेस है जो कि काफ़ी एडवांस लेवल पे मैंने वहाँ पे रेडी किए हैं। वो कोर्सेज काफ़ी एडवांस है आईएसओ सर्टिफिकेट के साथ लाइफ टाइम एक्सेस के साथ आपको मिलने वाले हैं। हर एक कोर्सेज के अंदर जाकर आप चेक कर सकते हैं कितने एडवांस लेवल पे उसके अंदर ट्यूटोरियल या चैप्टर मैंने ऐड किए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो एक बार ऐप को ज़रूर चेक कीजिए और कोई भी क्वेरी है तो ऐप के ऊपर कस्टमर सपोर्ट या कॉन्टैक्ट नंबर हमने रखा है आपके लिए, तो वो भी आप वहाँ पे कॉल कर सकते हैं हमें बिंदास दोस्तों। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। तो अब इस website में मैं आपको बताऊं कि अगर आप फोटो का बैकग्राउंड करना चाहते हैं रिमूव, तो आप यूज करो रिमूव डॉट बीजी website को। यहाँ पे करना क्या है, सिंपल है, अपलोड इमेज पे क्लिक कीजिए। जैसे आप अपलोड इमेज पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको एक ऐसा फोटो सेलेक्ट करना है जिसमें बैकग्राउंड है, दिखाई दे रहा है विद बैकग्राउंड वाला ये फोटो मैं लेता हूँ, जैसे कि अमिताभ बच्चन की तरह मैंने हाँ ऐसा कर दिया है। तो फिलहाल आप देख सकते हैं ये फोटो यहाँ पे अपलोड हो रहा है और मैजिक हो रहा है और ये मैजिक आपके सामने रेडी है दोस्तों। तो यहाँ पे बैकग्राउंड हो गया है गायब और आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। हाँ, लो रिजोल्यूशन वाला यहाँ पे डाउनलोड होगा, जो भी डाउनलोड होगा। अगर आपको हाई क्वालिटी के इसका डाउनलोड करना है, मतलब इसकी जो एक्चुअल साइज है वही डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड एचडी पे आप क्लिक करोगे तो उसका आपको सब्सक्रिप्शन प्लान लेना पड़ेगा। लेकिन आपको यहाँ पे फ्री में मिल रहा है ये डाउनलोड करने के लिए, जिसमें बैकग्राउंड तो रिमूव हो रहा है, पीएनजी इमेज ईजिली बन के मिल रहा है दोस्तों। तो है ना ये useful website. अगर आपको कहीं पे ऐसी इमेज यूज करनी जहाँ पे बैकग्राउंड नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी, तो यहाँ पे आप बस एक क्लिक से बैकग्राउंड बदल सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। तो अब इस website के बारे में मैं आपको बताऊं कि अगर आप फ्री में फोटोज और वीडियोस डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको विजिट करना चाहिए पिक्सेल्स डॉट कॉम, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैंने ऑलरेडी विजिट किया और आपको सर्च करना है कि भाई आपको किस तरह की पिक्चर चाहिए। तो मुझे यहाँ पे थिंकिंग करने वाले पर्सन का इमेज चाहिए या फिर वीडियो चाहिए, तो मैं यहाँ पे सर्च में थिंकिंग टाइप करूंगा। जैसे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे थिंकिंग, लोग सोच रहे हैं, क्या बात है। और वीडियो चाहिए तो यहाँ पे वीडियोस पे क्लिक करूंगा। ओहो, ये देखिए, ये मैडम जी सोच रही है, कुछ लोग टेंशन में है। तो आपको यहाँ पे थिंकिंग वाले वीडियोस मिलेंगे। जो भी वीडियोस और इमेजेस चाहिए उससे रिलेटेड आपको कैटेगरी सर्च करनी है और आपको ये वीडियोस फ्री में मिलते हैं। बस आपको करना क्या है, इन वीडियो को डाउनलोड करने के लिए उस वीडियो पे क्लिक करना है, फ्री डाउनलोड बटन पे यहाँ पे क्लिक कर देना, ये फ्री में डाउनलोड हो जाते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिए पिक्सेल्स डॉट कॉम दोस्तों, जो कि आप फ्री में वीडियोस और फोटोज़ ले सकते हैं अलग अलग वीडियो एडिटिंग के लिए। अगर आपको कोई प्रेजेंटेशन देना है, उसमें आपको बताना है, तो आप इन वीडियोज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। अब नेक्स्ट website है the noun project. The noun project नाम से आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन इस प्रोजेक्ट को मैं समझाता हूँ। ये है एक ऐसी website जहाँ पे आपको फ्री में आइकॉन्स मिलते हैं, फ्री में फोटोज भी मिलते हैं। दिखाई दे रहा है, आप कोई भी आइकॉन्स यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, जैसे आप मेल, एक प्रोफेशनल ईमेल लिख रहे हो और वहाँ पे आपको कुछ आइकॉन चाहिए, जैसे आपको चाहिए computer के आइकॉन्स, laptop के आइकॉन्स, तो आप computer यहाँ पे सर्च करोगे तो यहाँ पे computer के आइकॉन्स आपको ढेर सारे फ्री में मिलेंगे। यहाँ पे फ्री आइकॉन्स आप ले सकते हैं, दिखाई दे रहा है ना। ये बहुत सारे फ्री आइकॉन है जो आप अलग अलग प्रेजेंटेशन में, पावर पॉइंट में यूज़ कर सकते हैं या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रोफेशनल नोट्स वगैरह बनाना है। तो मैं बस आइडिया दे रहा हूँ कि भाई यहाँ से आप फ्री में आइकॉन्स ले सकते हैं, फ्री में फोटोज़ भी ले सकते हैं। अगर यहाँ पे फोटोज़ में क्लिक करोगे आप और computer दोबारा सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको फोटोज़ मिलेंगे और फ्री में Operator भी मिलेगा, मतलब computer operator <laughs> okay तो यहाँ पे आपको पता चला है कि भाई फ्री में आपको फोटोज और आइकॉन्स डाउनलोड करने हैं तो website का नाम है the noun project dot com. हाँ, नाउन प्रोजेक्ट डॉट कॉम में कुछ पेड चीज़ें भी है, यानी कि आइकॉन्स के कलरफुल आइकॉन्स अगर आपको डाउनलोड करने हैं, जैसे मैं इस आइकॉन को सर्च करता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ, नहीं तो आप बोलोगे ये भी आपने बताया नहीं सर। अगर आप ये वाला computer का आइकॉन लेना चाहते हो तो आप बेशक ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको पहले साइन इन करना पड़ेगा इस website पे। गेट दिस आइकॉन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आप क्या कीजिए, साइन इन करके रखिए। साइन इन का पॉपअप आएगा, मैंने ऑलरेडी साइन इन करके रखा है, तो मैं इसे बेसिक डाउनलोड कर सकता हूँ जो कि इस तरह का है। प्रो डाउनलोड यानी कि इसमें आप कस्टमाइज कर सकते हैं, इसका कलर चेंज करना, बहुत सारी चीज़ें होती है, कस्टमाइज चीज़ें मिलती है प्रो डाउनलोड में। तो मैं पहले बेसिक डाउनलोड सेलेक्ट करता हूँ और बेसिक पीएनजी में यहाँ पे डाउनलोड करके आपको दिखा भी देता हूँ कि ये पीएनजी फ्री में डाउनलोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्या बात है, हो रहा है। और ये वाला तो टेक्स्ट आप कैसे हटाना है फोटोशॉप में आपको पता ही है, बताने की ज़रूरत नहीं है, <laughs> राइट। तो आपको ये तो पता चला कि द नाउन प्रोजेक्ट का काम क्या है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। तो हमारी अगली website है ऑटो ड्रॉ डॉट कॉम, यानी कि ड्राइंग को ऑटोमेटिक करना। आजकल सब जगह पे ऑटोमेटिक चीज़ें हो रही दोस्तों, सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आ रही है, एआई Technology यूज़ हो रहा है सारी चीज़ों में। तो वैसे ही ड्राइंग में भी एआई Technology यूज़ हो रहा है, यानी कि आप जो भी ड्रॉ करोगे ऑटोमेटिक होते जाएगा वो। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक auto draw pencil, magic pencil. Basically ये मैजिक पेंसिल शाका लाका बूम बूम की तरह है। आपको पता है ना, शाका लाका बूम बूम नाम की एक सीरियल हुआ करती थी जिसमें वो लड़का अगर पेपर के ऊपर कुछ भी ड्रॉ करता है, मतलब वो अगर पेपर के ऊपर केले निकालता है तो वो केले पेपर से बाहर आते थे, राइट। वो सीरियल का सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने शाका लाका बूम बूम देखा होगा बचपन में तो। ऑटो ड्रॉ, मैंने इस पेंसिल पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं कुछ भी एक ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ। मैं कुछ भी एक शेप ड्रॉ कर रहा हूँ, कोई भी एक शेप आप ड्रॉ कीजिए। अभी वो बताएगा कि इस शेप से रिलेटेड उसके पास कौन कौन से ऑब्जेक्ट है। अगर आप यहाँ पे ऊपर देखोगे तो यहाँ पे आपको पता चलेगा इस शेप से रिलेटेड उसके पास इतने सारे ऑब्जेक्ट है, राइट। इनमें से आप कोई भी ऑब्जेक्ट सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपको वो चाहिए तो। इस शेप को मैं थोड़ा सा और चेंज कर लेता हूँ। मैं इस शेप को इस तरह से यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो ये बता रहा है कि भाई उसके पास इस शेप से रिलेटेड माउस अवेलेबल है, दिखाई दे रहा है नहीं, यहाँ पे, यहाँ पे फोकस कर लेता हूँ। तो ये माउस मैं लेना चाहता हूँ, इस पर मैं क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा ये माउस नीचे यहाँ पे ड्रॉ होके आ रहा है। क्या बात है, कमाल है। ये माउस के साथ मैं क्या करना चाहता हूँ, इसके अंदर कलर फिल करना चाहता हूँ, इसका बॉर्डर कलर चेंज करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसका बॉर्डर कलर मैंने यहाँ से चेंज कर दिया। यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको। साथ ही मैं इस माउस का फिल कलर मैं चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ पे देखिए फिल में भी ऑप्शंस है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, यही कलर फिल में आ रहा है। मैं दूसरा कलर फिल में लेना चाहता हूँ तो मैंने रेड कलर ले लिया। वाओ ग्रेट, ओके। तो इस तरह से आप ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑब्जेक्ट को ड्रॉ कर सकते हैं। बस आप एक ड्रॉ कीजिए, आपने एक रेक्टेंगल भी ड्रॉ कर लिया तो भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको ऊपर मिल जाते हैं कि भाई रेक्टेंगल से रिलेटेड हमारे पास क्या है। इस रेक्टेंगल के अंदर दूसरा रेक्टेंगल ड्रॉ किया तो वो और ऑप्शंस बता रहा है कि भाई ये एक computer की स्क्रीन हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। आप इस तरह से इसे ड्रॉ कर सकते हैं। सिलेक्शन टूल से इसकी साइज़ कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके ऐसा कम ज़्यादा करके रख सकते हैं। तो पूरा का पूरा एक computer का सेट आप बना सकते हैं। हालांकि ये शाका लाका बूम बूम सीरियल की तरह बाहर नहीं आएगा computer से, लेकिन ये ऑटोमेटिक ड्रॉ ज़रूर होगा। अगर आपकी ड्राइंग वीक है मेरी तरह मेरी ड्राइंग बहुत वीक थी। जब भी मुझे ड्राइंग की एग्जाम देनी पड़ती थी तो मैं पहाड़ी हमेशा ड्रॉ करता, एक सीनरी ड्रॉ करता था। और पहाड़ का शेप कोई भी हो सकता है भाई, पहाड़ को कोई गलत नहीं बोल सकता, इसलिए मैं पहाड़ ड्रॉ करता था। चलिए खैर, मैंने मेरे बारे में बताया, आप अपने ड्राइंग एक्सपीरियंस के बारे में कमेंट में बताना कि बचपन में आप ड्राइंग का एग्जाम कैसे दिया करते थे, कौन सी ड्राइंग ड्रॉ करते थे, ज़रूर बताइएगा। मैं आपकी कमेंट पढ़ने में इंटरेस्टेड हूँ दोस्तों, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। तो हमारी अगली website है learn more India dot in. ये website हमारी है जहाँ पे आपको फ्री में बहुत सारी चीज़ें मिलती है और फ्री में ऑनलाइन टेस्ट आपको अटेंड करने मिलेगी। अगर आप computer से रिलेटेड कोई एग्जाम दे रहे हो तो उसकी प्रैक्टिस आप यहाँ पे कर सकते हैं। Computer online test, Tally online test, M S Word, ऐसी ढेर सारी चीज़ें यहाँ पे फ्री में आप अटेंड करके देख सकते हैं, अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हैं। आपको यहाँ पे शॉर्टकट कीज़ का सेक्शन मिलेगा जहाँ पे ढेर सारी शॉर्टकट कीज़ भी आपको फ्री में मिलेगी और पीडीएफ डाउनलोड के लिए भी मिलने वाला है। और बहुत सारे अलग अलग नोट्स यहाँ पे आपको मिलने वाले, जैसे एमएस ऑफिस के नोट्स मिलेंगे और अदर टॉपिक के भी यहाँ पे नोट्स मिलेंगे। तो एक बार लर्न मोर इंडिया website को ज़रूर विजिट कीजिए जहाँ पे आपको ढेर सारे ब्लॉग पढ़ने मिलेंगे। और ये सारी website जो अभी मैं बता रहा हूँ, ये website की लिंक भी इसी ब्लॉग पे आपको मिलेगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है वीडियो में। तो इस website की सारी जानकारी मैंने यहाँ पे भी इस ब्लॉग में दी है, आप चेक कर सकते हैं। इस website को ज़रूर चेक कीजिए जहाँ पे आपको ऑनलाइन टेस्ट, फ्री में नोट्स, शॉर्टकट कीज, बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली है learn more India dot in website पे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट website की तरफ। तो दोस्तों अब हम बढ़ते हैं हमारी आखिरी website की तरफ जिसका नाम है स्क्रीनशॉट डॉट गुरु, जो कि मैंने यहाँ पे विजिट किया। ये website किसी भी website का स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको हेल्प करती है। जैसे मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं लर्न मोप्रो डॉट कॉम इस website का स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ। ये website आपको दिखाई दे रही है लर्न मोप्रो डॉट कॉम। मैं यहाँ पे आऊँगा स्क्रीनशॉट गुरु पे और यहाँ पे इस website का यूआरएल मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा। यहाँ पे दिखाई दे रहा है लर्न मोप्रो डॉट कॉम, ये यूआरएल मैंने डाला है। I am not robot पे मैं क्लिक करूँगा, स्क्रीन कैप्चर करूंगा। बेसिकली क्या होता है कि स्क्रीनशॉट मतलब आपको बस लगता है कि स्क्रीन के ऊपर जितनी चीज़ें आ रही है उतनी नहीं, ये स्क्रीनशॉट लंबा चौड़ा देता है। मतलब जितनी भी website में नीचे स्क्रॉल पेजेस अवेलेबल है उस सभी का स्क्रीनशॉट ये स्क्रीनशॉट गुरु देता है, राइट। तो आप ये स्क्रीनशॉट लेके रखोगे तो आपका बहुत बेनिफिट होता है। अगर कोई website की पूरी डिटेल्स आपको लेनी है तो जैसे learn more pro dot com website का भी आपने स्क्रीनशॉट लिया तो आप देख सकते हैं कि ये पहले पेज से लेकर हर एक पेज का यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले रहा है। नीचे तक यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट यहाँ पे आ रहा है, राइट। और learn more pro dot com website क्या है इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, तो जरूर इस website को विजिट कीजिए जहाँ पे आईएसओ सर्टिफाइड कोर्सेज आपको मिलने वाले हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी दोस्तों। तो ये थी हमारी 10 website दोस्तों।
सो, कैसे लगा है दोस्तों top 10 website का वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। आपने ऑलरेडी लाइक शेयर और कमेंट किया होगा, नहीं किया तो आप कीजिए ना, फ्री में रहता है। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी फ्री में है, ज़रूर कीजिए। और मेरी website learn more pro dot com इसको ज़रूर विजिट कीजिए, वहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज आपको सीखने मिलते रहेंगे दोस्तों। आप घर बैठे बैठे एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आप ज़रूर बनेंगे। लर्न मोर ऐप को या learn more pro dot com website को विजिट करके। लर्न मोर इंडिया नाम की एक website है जहाँ पे फ्री में आपको नोट्स मिलेंगे और डिस्क्रिप्शन में हमारे जितने भी चैनल है उनकी लिंक मैंने दी है, ज़रूर चेक कर लेना। फिलहाल मैं लूँगा आपसे अलविदा, तब तक के लिए सीखते रहो सिखाते रहो, यही रहेगा हमेशा हमारा स्लोगन। Bye bye.